सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के शुभ विचार से।
नारी तब तक प्यारी लगे जब तक वो बेचारी लगे। खोले जुबा जब अपने हक में तेज धार वाली आरी लगे। रिश्ते कभी नहीं बदलते, बस निभाने वाले का दिल भर जाता है। बुद्धि का विकास मानव अस्तित्व का सर्वोच्च लक्ष्य होना चाहिए। कर्म का फल व्यक्ति को उसी तरह ढूंढ लेता है जैसे कोई बछड़ा सैकड़ों गायों के बीच अपनी मां को ढूंढ लेता है।
Aaj Ka Panchang इकतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस, दिन रविवार, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि दोपहर दो बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मघा नामक नक्षत्र दोपहर एक बजकर सोलह मिनट तक रहेगी। इसके उपरांत पूर्व फाल्गुनी नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय शाम चार बजकर इक्कीस मिनट से पाँच बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से बारह बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा सिंह राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य तुला राशि पर रहेंगी। तुला राशि इकतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस, दिन रविवार। आज आप आकर्षण का केंद्र रहेंगे। फोकस का केंद्र रहना आपकी सहज विशेषता है, जिसके कारण कई लोग आपसे ईर्ष्या करेंगे। जब आप सहज रूप से वर्तमान, भूतकाल और भविष्य के बारे में सोचेंगे तो आपको बहुत से अपने जवाब और समाधान मिल जाएंगे। अपने बड़े भाई बहनों की सुने। आप खुद को सोशल मीडिया, फोन, ईमेल्स और नोटिफिकेशन में व्यस्त पा सकते हैं। रिश्ते इस समय फल फूल रहे हैं और लोग आपके आसपास रहने में दिलचस्पी ले रहे हैं। आपकी कंपनी मांग में है। इन सामाजिक क्षणों का मजा लें। अच्छा भाग्य आपका है। समान सोच वाले लोगों से हाथ मिलाने का वक्त आ गया है। सहानुभूति की भावना को जागृत करें और प्रियजनों से मिलें। ऐसी बातचीत से भी बचें जो मौकों को सीमित कर सकती है और आपको ठेस पहुंचा सकती है। हीरे को परखना है तो अंधेरे का इंतजार करें, धूप में तो कांच के टुकड़े भी चमकने लगते हैं। आज कुछ समय आत्ममंथन तथा एकांत में व्यतीत करने का प्रयास करेंगे। इससे आपको कुछ दैनिक उलझनों से निजात पाने संबंधित हल भी प्राप्त होंगे। आज के दिन धन संबंधित किसी निवेश के लिए बहुत ही उत्तम है।
आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में भी अपना ध्यान लगाएं। तनाव कम हो सकता है, इस कारण मौज मस्ती में समय बीतेगा। आपकी उम्र से छोटे व्यक्ति से मदद मिल सकती है। खुद के लिए सकारात्मकता बढ़ सकती है। जिन लोगों से आलोचना मिल रही थी उनसे दूरी बढ़ सकती है। व्यापार से जुड़े लोगों के काम का विस्तार हो सकता है। पार्टनर की आपके लिए निष्ठा बढ़ेगी। सेहत भी ठीक बनी रह सकती है। स्थान परिवर्तन का मामला पक्ष में आ सकता है। तुलनात्मक रूप से दूर की यात्रा हो सकती है। मानसिक उठापटक से बचें। किसी वरिष्ठ से सचमुच मार्गदर्शन मिल सकता है। अपने लक्ष्य को पुनः निर्धारित कर सकते हैं। दिमागी उथल पुथल के शिकार भी हो सकते हैं। धन संबंधित मामला भी दुखी कर सकता है। लोगों के स्वार्थी वित्त के साथ काम ना करें। विचित्र बातें घेर सकती है। मामा की मदद से लाभ हो सकता है। मित्रों के लिए खास भागा दौड़ी करनी पड़ सकती है। पाचन शक्ति भी गड़बड़ा सकती है। चुनावी लड़ाई में उतरना चाहते हैं तो समय मेहरबान रह सकता है। कोर्ट में चल रहे मामलों में परिणाम पक्ष में आ सकता है। प्रतिष्ठा वृद्धि भी हो सकती है। विशेष खुशखबरी मिल सकती है। मनपसंद कार्य करने से मन प्रसन्न रहेगा। थकान अधिक भी हो सकता है। सावधानियां, अपने परिवार की जरूरतों को नजरअंदाज न करें। उनका ध्यान रखना आपका महत्वपूर्ण दायित्व है। क्रोध और आवेश के चलते कई बार बनता काम अंतिम चरण में अटक सकता है। इस समय धैर्य और संयम रखना अति आवश्यक है। बात करते हैं लव लाइफ की। घर में सुख शांति भर घर में सुख शांति भरा वातावरण रहेगा। अचानक किसी पुराने मित्र से मुलाकात आपको खुशी और नई ऊर्जा प्रदान करेगी। अपने करिश्मे से आप किसी को भी लुभाने की ताकत रखते हैं। भाग्य आपके साथ है और सफलता की ओर इशारा कर रहा है। दोस्तों और अन्य रिश्तेदार आपको पूरा सहयोग देंगे। याद रखें, रिश्ते में छेड़खानी रिश्ते के आकर्षण को दुगना कर देती है और चाहत को बढ़ाती है। आज आपकी प्राथमिकता आपके प्रियजन होंगे। उनसे मिलना और बातचीत करना आपको सुकून दे सकता है। अपने जीवन साथी को कुछ वक्त दें और उसकी इच्छाओं का भी ध्यान रखें। आप हमेशा सही का साथ देते हैं, इसलिए आपको जानने वाले हमेशा आपका सम्मान करते हैं। किसी खास का प्यार आपको भाग्यशाली महसूस कराएगा। आपको किसी मजाकिया आदमी के साथ बहुत मजे करने का भी मौका मिलेगा। वह आपके दिल से बहुत करीब है और आपको कोई ऐसी ही हमसफर चाहिए। दूसरों के उन बातों पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है जिनमें वे आदर्श पार्टनर के बारे में बताते हैं। व्यवहारिक और संदेहशील बनिए। अगर आपको वास्तविकता कुछ रास नहीं आ रही है तो आप इसे सुधारने के लिए तो कुछ कर ही सकते हैं। बात करते हैं करियर की। कार्यालय के लंबित काम आज आपको तनाव दे सकते हैं। अच्छा, आपको देर तक कार्यालय में काम करना पड़ सकता है।
ये मुश्किल समय भी थोड़े समय के लिए है। पिछले दिन के आपकी बोरियत और आलस आप पर आज नकारात्मक प्रभाव डालेगा। आप आज दूसरों के साथ सौम्य और विनम्र रहें, अन्यथा आप विवाद में फंस सकते हैं। ऐसी स्थितियों से भी दूर रहें। किसी समूह, क्लब या सोसाइटी का हिस्सा बनकर आप अपने लिए लक के नए रास्ते खोल सकते हैं। नेटवर्किंग और अपने संपर्कों के माध्यम से आप अपनी आय को दुगना करने में सक्षम होंगे। बस आज चोरी या दुर्घटनाओं से बचने के लिए थोड़ा सावधान रहें। आज आप अपने साथी या किसी प्रियजन से मिलने जा सकते हैं। समान विचारधारा वाले लोगों के साथ विचारों का आदान प्रदान आपको लाभ पहुंचाएगा। यह दुनिया संभावनाओं से भरी हुई है, उनका पूरा फायदा उठाएं। अनावश्यक यात्रा करने से बचें। सफलता पाने के लिए अपनी शक्ति का प्रयोग सही दिशा में करें। व्यापार में परिस्थितियां सामान्य रहेगी। नए प्रोजेक्ट संबंधित महत्वपूर्ण फैसले लेने में सक्षम रहेंगी। प्रॉपर्टी संबंधित व्यवसाय में अच्छी डील हो सकती है। नौकरी में लक्ष्य अथवा टारगेट को पूरा करने का दबाव बना रहेगा। बात करते हैं सेहत की। गर्म ठंडे खान पान की वजह से गला खराब हो सकता है, परहेज रखना जरूरी है। आज पूरे मन से सुंदर और फिट दिखना आप चाहते हैं। हालांकि इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए एक पार्टनर की सहायता जरूरी है। एक बार आपकी डाइट की समीक्षा एक बार अपनी डाइट की समीक्षा दोबारा कर ले, क्योंकि उसमें कुछ ऐसा कुछ हो सकता है जिसे खाने से आपको एलर्जी हो जाए। सलाहों का पालन कम और वर्कआउट अधिक करें। आज का उपाय, आज आप सूर्य देव को जल अर्पित करें, शुभ रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।